आपका हमारे चैनल में स्वागत है दोस्तों वीडियो में आज हम आपको बताएंगे के आप दोके बाच पत्नी को कैसे पकड़ सकते हैं हमारे दोरा बताएंगे रास्ते बहुती सरल हैं आप इनको ध्यान पूर्वक्स सुनें आप बहुती असानी से यह पता लगा पाएंगे के आपकी पत्नी आपको दोका दे रही है या नहीं दे रही है जानकारी अतिमहतपूर है आपसे अनुरोध है वीडियो को पूरा देखें अंतक देखें बिने स्किप करें ताके आप तक यह अतिमहतपूर जानकारी पूर्वरे वीडियो को दोस्तों रिष्टे चुनोती पूर्ण होते हैं जीवन के हर मोड पर वे बदलते हैं और उस बदलाव के साथ या तो खुशी आती है या तनाव हर कोई चाहता है कि उसका रिष्टा सही रहे फिर भी हम मेंसे कुछ लोगों को बेवफाई के भयानिक दर्द से गुजरना प है लेकिन बहुत से लोग धोका काने के बाद भी अंजान रहते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि क्या इस बात की संभावना है कि आपका साथी आपको धोका दे रहा है या आपकी और सुरक्षाएं आपको उनके कार्यों पर अनवश्यक रूप से सवाल उठाने पर मजबूर कर रही हैं कभी कभी लोग इस मुद्दे को गलत समझ लेते हैं और सोचते हैं कि उनका साथी दोका दे रहा है दूसरी और ऐसे बात से लोग हैं जिने संदे हैं वे बेवफाई के बारे में जानते हैं लेकिन वे कुछ नहीं कर सकते क्योंकि रिष्ट दोका देने वाले व्यक्ति से चत्राई से आगे निकल जाते हैं तो आप दोके बाज को कैसे पहचानते हैं दोके बाज को पकड़ने या जानने का कुल मिश्चित तरीका नहीं है कि आपका जीवन साथी आपको दोका दे रहा है या नहीं लेकिन कुछ हैं असान से सरल तरी के लक्षनों में गोपनियता में व्रिद्धी, वावनात्मक्दूरी, और स्पष्ट अनुस्पस्ति, संचार पैटन में अचानक परिवर्तन, फोन या कंप्यूटर का गुप्त उप्योग, अंतरंता की कमी, साजा गती विदियो में रुची में कमी, दिखावे पर अचानक ध्यान, रक्षनाप्रक्त व्यवार और अक्सर औरस्पष्ट मैस शामिल हो सकती है। दोस्तों, अपनी अंतरग्यान पर भरुसा करें, लेकिन याद रखें कि यह संकेत अकेले बेववाई की पुछ्टी नहीं करते हैं, खुला संचार चुनताओं को दूर करने और रिष् उससे बात करने से पहले आपको सबूत इकटा करना कई कारणों से महतपून है। सबसे पहले आप यह सुनिश्चित करें कि आपकी चिंताए निराधार संदेयों के बजाए तथ्यों पर अधारित हैं, जो निदोश पक्षों को अनुचित तनाव या नुक्सान से बचा सक करता है। दूसरा ठोस सबूत अधिक उत्पादत बातचीत की और ले जा सकते हैं क्योंकि यह चर्चा और संभावित समादान के लिए एक सपच्ट आदार पदान करता है। इसके अतिरिक्त यह है गैस लाइटिंग या इंकार को रोकने में मदद कर सकता है और अधिक इमा या थेरिपी जहां पुष्ट दावों का अधिक मैत्व होता है। कुल मिलाकर साक्षे आपको स्पच्टा, निश्पक्ष्टा और रचनात्मक परिनाम के समावना के लिए बोके बाजों को पकड़ने के लिए सर्शक्त बनाते हैं। अगर आपको संदे है कि आपके पतनी आपको दोका दे रही है तो यह है आपको पहले से ही संदे की पुष्टी करने में मदद कर सकता है। लेकिन अगर आपको यकीन है कि आपकी पीट लीचे कुछ मज़ेदार हो रहा है और आप अपने साथी को दोका देते हुए पकड़ना चाहते हैं। हालके इन्हें अलग अलग करके या बेवफाई की पुष्टी के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। दोस्तों बेवफाई की चिंताओं को दूर करने का अधार आपके साथी के साथ एक खुली और साहनुबूति पूर्ण बाचीत है। बिना किसी दोश के अपनी बावनाओं और चिंताओं को व्यक्त करें और उनके लिए भी साजा करने के लिए एक सुरक्षित स्टान बनाएं। दोस्तों खोलाद रिष्टिकोन विश्वास को बढ़ाता है और दोनों भागिदारों को मुद्दों को रचनात्माग धंग से सुलजाने की अनुमती देता है जिससे रिष्टे को कमजोर करने के बज़ाए मजबूत बनाने में मदद मिलती है। अपने अंतर ग्यान पर भरोसा करने का मतलब है उसे आंतरिक आवाज को सुनना जब आपके रिष्टे में कुछ ठीक ना लगे दोके बाच पत्नी को कैसे पकड़ा जाए यह सीखना का एक महतपून तरीका है। दोस्तों अपने अंतर ग्यान पर भरोसा करने से उन मुद्दों को समझने और उनका समधान करने का दुवार खूलता है जो आपके रिष्टे को प्रभावित कर रहे हैं और अतर विश्वास और संचार को बढ़ावा मिलता है। आपरे साथी के विवार में किसी भी महतपून बदलाव पर ध्यान दें जो पेवफाई का संक्यत हो सकता है। दोस्तो इस अवलोकन को सहनवूती के साथ समझना ज़रूरी है यह पहचानते हुए कि ऐसे बदलावतनाव व्यक्तिकत मुद्दो या अनेक कारकों के कारण भी हो सकते हैं। खुला, गैर, टक्रावपून संचार आपकी चिंताओं को दूर करने और उनके व्यवार को अंत्र नहित कारणों को समझने का सबसे बड़िया तरीका है। आपने साथी के सोचल मीडिया व्यवार का अवलोकन करने से उनकी बावनातमक्स दिती और गति वीदियो के बारे में जानकारी मिल सकती है। दोस्तों को याद रखें कि सोचल मीडिया हमेशा वास्तवित्ता का सेटीक प्रत्विम नहीं होता है। इस मामले में साहनों बूती और कुले दिल से संपर्क करें। आरोपों के बजाए बाचीत की तलाश करें। विश्वास समझ पर अधारित होता है। और खुली बाचीत आपके किसी भी संदेग के पीछे की सच्चाई को उजागर करने में मदद कर सकती है। दोस्तो फोन और मैसेज एक्सचेंज पर चर्चा करने से निर्ष्टा पर आकरमन करने के बजाए पारदर्शिता को बढ़ावा मिलता है। विश्वास पर अधारित संदे संबंद होने पर डिवाइस या अकाउंट लग पहुंच साजा करने के बारे में खुली बाचीत या नुमती देता है। दोस्तो इस बात पर जोर दें कि यह जासूसी करने के बारे में नहीं है। बलके विश्वास को फिर से स्थाफ़ित करने और या सुनिष्चत करने के बारे में हैं के दोनों साथी रिष्टे में सुड़क्षित मैसूस करें, उनकी सीमाहों का संमान करें और उनें आश्वस्त करें कि विश्वास ही अंतिम लक्ष है। दोस्तो लोकेशन शेरिंग एप के माध्यम से अपने साथी की गतिविद्यों पर उनकी सहमती से नजर रखने से विश्वास का उलंदन किये बिना संदेगे को दूर करने में मदद मिल सकती है इस कदम को सवेदर शिल्ता से उठाएं आपने चिंताओं और उश्वास को पुनर स्तापित करने की इच्छा पर जोर दे याद रखें दो के बाद जीवन साथी को पकड़ने का तरीका सीखने का लक्षे रिष्टे में खुला संवाद और स्पच्टा को बढ़ावा देना है दो के बाद जीवन साथी को कित्ते करते हुए पकरना नहीं बलकर संभावत मुद्दो को रशनात्मक घंग से संभोधिद करना है आप सी मित्रों से संपर्क करने से आप अपने साथी की गति विदियो के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं बिना आकरमन रहनिती अपना है अपनी चिंताओं को नाजुब धंग से व्यक्त करें आरोपों के बजाए स्पच्टा की अवश्चक्ता पर जोर दें दोस्तों यदि आपका साथी किसी पेन समंद पर पैसे खर्च कर रहा है तो विदियो रिकॉर्ड की जांच से बेवफाई के संकेत आपको मिल सकते हैं यदि आप अनियमताओं को नोटिस करते हैं तो इस विश्चे पर धीरे से बात करें आरोप लगाने के बजाए आपने रिष्टे की वित्यस्तिति के बारे में चिंताव्यक्त करें पैसे के बारे में इमानदारी से चर्चा करने से मुद्दों को उजागर करने और समदान निकालने में मदद मिल सकती है जिससे विश्वास और पादर्शिता में सुधार हो सकता है जब अन्य सभी विकल्प समाब्ध हो गए हो तो दोके बाज को पकड़ने के लिए निजी अन्विशक को निक्स करना वास्ता में एक तरीका हो सकता है एक जाँच करता संदे की पुष्टी या खंडन करने के लिए फोटो या वीडियो फुटिज जैसे सबूति का टेक कर सकता है हाला कि यह सावदानी से उठाया जाने वाला कदम है क्योंकि इससे विश्वास और भी कम हो सकता है यह हमेशा तभी उचित है जब यह मानने का कोई ठोस कारण हो कि बेवफाई हो रही है दोस्तों दोके बाज लोग अपने साथी की दिन चर्य पर बहुत ज़्यादा निरवर रहते हैं क्योंकि इससे उन्हें अपनी दुराईयों में लिफ्त होने का मौका मिलता है और उन्हें पकड़े जाने की चिंता भी नहीं होती दोके बाज पत्नी को पकड़ना तब मुश्किल होता है जब उन्हें आपकी दिन-चर्या के बारे में सब पता हो दोस्तो और संगत कहानियों का अवलोकन करने में यह देखना शामिल है कि आपका साथी आपने कार्यों या ठिकानों के लिए क्या स्पच्टी करन देता है जो मेल खाते हैं या नहीं खाते हैं जब आप उन्हें जोड बोलते हुए पकड़ लेते हैं तो यह रिष्टे में संभावित समस्यों का एक सहनु भूति पूरू सूचक हो सकता है जो किसी भी आंत्रनहित समस्यों को समझने और दोनों भागिदारों को लाप पंचाने वाले समधान की दिशा में काम करने के सकता है इस चिंता को समयदन शिलता और समझ के साथ समझना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों निशकर्ष पर पहुंचने के बजाए उनकी भावनाव और चिंताओं को समझने के लिए इन बदलावों पर खुलकर चर्चा करने पर विचार करें ताकि एक दूसरे के साथ अंत करने में मदद आपको मिल सकती है कई धोके बाज साथी गुस्से को अपने बचाव के तौर पर इस्तेमाल करते हैं अगर आपका साथी जान बूच कर आपसे जगडा करता है और घर से बाहर निकल जाता है तो आपको इसे नजर अंदास नहीं करना चाहिए क्या पैटन धोक करने के लिए क्या वे जगड़े का अनुसर रहे हैं यह बस चले जाना चाहते हैं आप जल्दी से पता लगा सकते हैं कि आपका साथी किसी बात को लेकर चिड़ा हुआ है या क्रोधित है या वैसे दिखावा कर रहा है ताके वैं घर से बाहर निकल सके दोस्तों किसी रिष पार दर्शिता की कमी को दर्शाता है जो विश्वास के लिए महतपूर्ण है ऐसे मामलों में आपने साथी के साथ सानुभूति पूर्ण के साथ पेश आना ततायमान दायरी और खुलेपन के साथ अपनी चिंताई व्यक्त करना आवश्यक है क्योंकि यह स्वस्त्रिश्य प्रिष्टे के लिए मौलिक है ध्यान दे कि क्या आपका साथी अचानक आपनी शारीरिक प्रस्तुति में महतपूर्ण बदलाव कर रहा है जब के परिवत्न समानने हो सकता है अचानक और नाट के बदलाव अंत्रनहित समस्याओं का संकेत हो सकता है इस तिती को सहनबूति के साथ देखें यह समझते होए कि ऐसा परिवत्न व्यक्ति का संगर्श या असरप्षा का संकेत भी हो सकता है जिनके लिए ततकाल आरोप लगाने के बजाए सहनबूति पूर्ण विपाचित के अवश्यक्ता होती है दोस्तों बावनात्मक दूरी की कमी को नोटिस करना संभावित बेवफाई का एक संभेदशिल संकेत तक है जब कोई साथी बावनात्मक रूप से दूर हो जाता है तो इसका मतलब अक्सर यह होता है कि वह आपके साथ बावनात्मक संबंद से दूर हो रहा है इसे सम्मेता से संबोधित करना महतपूर्ण है क्योंकि यह हमेशा दोकादरी का संखेत नहीं होता है बालके अंत्रनेहता संबंद समस्यां होती हैं जिनें सुलजाने के लिए समझ और संचार की अवश्यक्ता होती है दोस्तों संदिद बेवफाई के मामलों में युगल चिकित्सक की जायता लेना अपने पती या पत्नी को दोका देते हुए पकड़ने के तरीकी को जानना जानने में एक महतपूर्ण कदम हो सकता है आशा करते हैं देगई जानकारी आपको उपी होगी एवं महतपूर्ण लगी होगी वीडियो में अंतक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एवं शेयर कर दीजेगा एवं चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे के प्रशन से आप परिशान हैं तो आप निसंग खोच हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं अगर आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में नहीं पूछना चाते तो आप हमसे सीधे संपर करके पूछ सकते हैं हम पूरी कोशिच करेंगे आपको समस्या को सही मिलते हैं एक नए एवम रोचक वीडियो के साथ धन्यवाद